हाई फ्रेंद्स वेलकम टू क्रियेटिव हुबन एजुकेशन तो दोस्तो आज डेट है 18th मार्च 2020 तो आज से लगभग 10-12 दिन बाद पहली एप्रिल से हम लोग पहली एप्रिल 2020 से क्लास 12 की अकाउंट 10C की क्लासेज रेगिलर क्लासेज मेरे चानल क्रियेटिव हुबन बेनिफिट मिल सके दोस्तो मेरे कुछ स्टूडेंस ने मुझसे कहा कि सर ये बचे हुए 10-12 दिन के अंदर अगर क्लास 11 के कॉंसेट्स को थोड़ा रिवाईज आप करा देंगे तो हम लोगों के लिए बहुत बेनिफिशल होगा तो आज से लेकर कि 10-12 दिन जो बचे विल्थ में आपके बहुत काम आएगी तो दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दबाएं ताकि लेटिस नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अगर आप मेर जबरदस व्लॉग्स, अनिमेशन, स्केचेज, रिव्यूज और बहुत कुछ और अच्छा इंजॉय करना चाहते हैं तो मेरा चैनल क्रियेटिव हुमन सब्सक्राइब करिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो आईए फ्रेंज आज का वीडियो स्टाट क जाएगा और ये बहुत ही जरूरी है अगर आप क्लास 11 के कॉंसेप्स बेसिक कॉंसेप्स आपके क्लियर नहीं है तो अभी भी दस बारा दिन का टाइम है आप इसमें अपने सारे कॉंसेप्स को खुब अच्छी तरह से क्लियर कर लीजे आपको कोई डाउट है तो आप मु 2017 है मार्च 4 परचेस बिल्दिंग फर रुपीज 1,50,000 और इंकूर्ड एक्सपेंस 10,000 और इस परचेसेज नेक्स है सतीश हु ओडस 20,000 इस डेकलेद इंसल्वेंट और 60 पैसा पर रुपी इस रेसीवड फ्रम इस एस्टेट नेक्स है पाइड 500 फर रिपेरिंग दॉफिस नेक्स उसके बाद है प्रोप्राइटर विद्रियू फर हिस परसनल यूज चैश 5,000 और गुड्स वर्थ 2,000 परचेसे नेक्स है उसके बाद पाइड एलेक्रिसिटी चार्जेस 1,600 नेक्स है उसके बाद चार्ज देप्रिसिएशन और मशीनरी अट रेत 10% पर वान ये उस हमारी दी हुई है 75,000 और उसके बाद हमें बताया गया है outstanding wages at the end of the year is 6,000 तो ये एक question है journal entries का तो हम लोग इसकी journal entry आईए पास करते हैं सबसे पहले हमको यहाँ पर बताया हुआ है कि purchased building for 1,50,000 and incurred rupees 10,000 expenses of rupees 10,000 on its purchase मतलब 1,50,000 की building खरी दी उसके साथ में 10,000 रुपे हमने और पे करा expenses उस building को purchase करने के लिए तो मैं आप लोगों को यहाँ यह बता देना चाहता हूँ कि जो भी cost of machinery होता है हमारा उसमें ये extra expenses जो भी कुछ हम करते हैं building को खरीदने के समय पे या कोई भी asset को खरीदने के समय पे उससे जुड़ा जो expense होता है that becomes the cost of the machinery तो ये हमारे machinery के cost में add हो जाएगा और total costing हमारी machinery क हो जाएगी 1,60,000 अब इसको हमें journal entry के form में किस तरीके से लिखना है सबसे पहले journal entry का मैंने यहाँ एक format बनाया हुआ है हम यहाँ पे सबसे पहले year हमको दिया हुआ है 2017 date जिसमें हो रहा है वो है March 4th और क्यूंकि इसमें दो account effect हो रहे हैं एक है building और दूसरा हमारे पास से cash या हमारे पास से पैसा जा रहा है तो bank account हमारा involved हो जाएगा building एक real account है real account का rule होता है debit what comes in building हमारे पास आ रही है asset बढ़ रहा है तो हमारी entry हो जाएगी building अकाउंट डेबिटेड टू बैंक अकाउंट हम लिखेंगे 1,60,000 और उसके बाद हम narration लिखेंगे यहाँ पर purchased and expenses paid ठीक है देखिए friends narration बहुत ही important होता है मैंने अकसर देखा है बच्चों को narration में गलती करते हुए narration को skip off करते हुए तो इससे बच्चे marks loose करते हैं यह आप narration ज़रूर लिखें उसके बाद एक straight line इस तरीके से खीचती जाएगी next transaction देखते हैं इसके बाद हमारा second transaction क्या कहता है second transaction है हमारा Satish who owed us 20,000 is declared insolvent and 60 पैसा per rupee is received from his estate ठीक है तो देखिए Satish हमारा एक debtor था जिससे कि हमको 20,000 रुपे मिलने थे लेकिन आज वो हमें 20,000 नहीं दे पा रहा ही is not able to give us 20,000 और एक रुपे में सिर्फ 60 पैसा दे रहा है तो हम क्या करेंगे इसका 60% calculate कर लेंगे इसका 60% हमारा आ जाएगा 12,000 तो देखिए 20,000 रुपे हमें मिलने थे लेकिन अब हमें कितना मिल रहा है सिर्फ 12,000 रुपे मिल रहा है हमें कितना नहीं मिला 8,000 तो ये तो ह हमारा बना bad debts जो की हमारे लिए क्या हो जाता है नुकसान हो जाता है तो इस case में तीन account effect हो रहे हैं एक है सतीश दूसरा है cash और तीसरा है bad debts आये देखते हैं कि journal entry के form में इसको कैसे लिखा जाएगा हम सबसे पहले यहां पर क्या लिखेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे यहा इसलिए यहां पर हो जाएगा cash account debited bad debts हमारा नुकसान है तो debit all expenses nominal account का rule हम करेंगे तो हमारा हो जाएगा bad debts account debited to सतीश ठीक है अभी cash हमको कितना मिला cash हमको receive हो रहा है सिर्फ 12,000 कितना cash हमें नहीं मिला नुकसान हो गया हमारा 8,000 और total हमको सतीश से मिलना है कितना था 20,000 narration इसका हम लोग लिखेंगे cash received from सतीश and bad debts written off ठीक है और एक straight line हम यहाँ पर कीच देंगे आएए next third transaction देखते हैं पहले दो तो हम लोगों ने कर लिए उसके बाद तीसरा transaction है हमारा paid 500 for repairing the office furniture तो एक तो हमारा repairs account effect हो गया और दूसरा उसके बाद हमारा क्या खर्चा हो गया cash क्योंकि खर्चा हुआ है तो cash हुआ है इसलिए next account जो second account effect हुआ हमारा इस case में वो है cash सबसे पहले हम क्या लिखेंगे सबसे पहले हम date लिखेंगे यहाँ पर date हमारी क्या दी हुई है March 15th repairs account nominal account होता है nominal account का rule होता है debit all expenses तो हम यहाँ पर repairs को debit कर देंगे entry बनी repairs account debited to cash account कितने का हमने repair कराया है हमने repair कराया है 500 रुपे का amount column में कितना लिख देंगे 500 यहाँ पर हमने लिख दिया अब narration लिखने की बारी आती है तो narration में हम क्या लिखेंगे narration में हम लिखेंगे payment made for repairs of furniture और एक straight line यहाँ पर हम कीच देंगे आईए next transaction देखते हैं इसके बाद proprietor withdrew for his personal use cash 5,000 and goods worth rupees 2,000 तो आप देखें यहाँ पर personal use है जैसे ही personal use आता है तो क्या हो जाता है हमारा drawings हो जाएगा और cash में 5000 withdraw कर रहा है goods में यह 2000 कर रहा है जैसे ही goods में drawings होगा तो हमारा कौन सा account credit होगा हमारा purchases account credit होगा क्योंकि जब भी goods आते हैं तो purchase के नाम से आते हैं हम purchase account को debit करते हैं और आज हमारा पास से goods जा रहे हैं जाने की जगह हम ज़्यादा बहतर कहेंगे कि personal use में इस्तमाल करे जा रहे हैं तो हमारी stock की value कम हो रही है इसलिए हम purchase account को credit कर देंगे तो आईए देखते हैं इसकी journal entry क्या हो जाएगी सबसे पहले हम इसमें लिखेंगे date March 18th entry क्या बनेगी drawings account debited to cash account to purchases account total drawings हमने कितनी करी देखिए सबसे पहले तो हमने 5000 रुपए cash निकाला उसके बाद हमने goods लिका ले 2000 रुपए के तो कुल मिला के हमारी drawings की value कितनी हो गई 7000 narration हम लिखेंगे यहां पे cash and goods withdrawn on for personal use ठीक है और एक स्ट्रेट लाइन हम यहां पे कीच देंगे next transaction देखते हैं इसके बाद next transaction बताता है purchased the following items for business iron safe 15,000, filing cabinet 5000, typewriter 12,000, postage 200 और stationery 150 देखिए इसमें यह जो तीन है iron safe, filing cabinet और typewriter यह तीनों office equipment होते हैं तो इनके लिए एक अलग account तीनों का एक account बन जाएगा office equipment लेकिन यह जो postage और stationery है यह दूसरा account हो जाता है हमारा postage and stationery और इसमें cash में payment हो रहा है तो cash हमारा real account होता है credit what goes out real account का rule होता है तो आईए देखते हैं कि इसकी journal entry किस तरह से करी जाएगी बहुत simple है हम यहाँ पर क्या करेंगे सबसे पहले हम date डाल देंगे March 20th हम लिखेंगे office, equipment, account, debited to cash, account देखें आप इसकी combined entry भी कर सकते हैं उसमें कोई गलती नहीं है लेकिन बहतर होगा कि आप इसकी दो अलग-अलग entry यां करें तो सबसे पहले आपने क्या कर दिया March 20th को office, equipment, account, debited to cash, office, equipment में हमारे पास तीन चीजें थी, पहला हमारा क्या था, iron safe, दूसरा filing cabinet और तीसरा typewriter, तो तीनों के amount को हम जोड़ देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास आजाएगा 32,000 और narration में हम यहाँ लिख देंगे इसमें purchased, iron, safe, filing, cabinet, and typewriter. ठीक है? और एक straight line हम यहाँ पे खीच देंगे. इसके बाद हम postage and stationery जो हमने खरीदा है, जो purchase करी है, उसकी entry पास करेंगे. लेकिन date सेम रहेगी. date हम यहाँ डालेंगे March 20th. क्या लिखेंगे? पोस्टेज and stationery account debited to cash account. और दोनों जो हमारा postage पे 200 रुपय गया है और stationery पे हमारा 150 गया है, तो दोनों को हम add कर देंगे. यहाँ पे हमारा हो जाएगा 350 and 350. narration हम यहाँ पे लिखेंगे expenses paid for postage and stationery. और एक straight line हम यहाँ पे खींच देंगे. cash हमारे पास से जा रहा है तो हम उसको क्या cash को क्या कर देंगे? credit कर देंगे. तो हम सबसे पहले date डालेंगे. March 28th, 28 तरिक. Entry electricity charges. Charges. अकाउंट debited to cash account. अमाउंट कितना हमने दिया? 1600. ठीक है? narration हम इसका क्या लिख देंगे? narration है expenses. या आप चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं. paid electricity charges. ठीक है? और एक straight line यहाप इस तरीके से आप कीच देंगे. next transaction उसके बाद हम लोग देखते हैं. ये वाला हम लोग ने कर लिया paid electricity charges. और हमारे next अभी इसके बाद जो transaction है. वो है charge depreciation on machinery at the rate 10% for one year. machinery की value 75,000 दी हुए है. भाई सीदी सी बात है. अगर 75,000 रुपए हमारी machinery है. और उसका हमें कितना calculate करना है? 7,500. depreciation हमारा nominal account होता है. nominal account का rule होता है. debit all expenses and losses. और यहाँ पे machinery हमारी depreciate हो रही है. तो जब machinery depreciate हो रही है. तो asset का rule होता है. debit increase in asset, credit decrease in asset. हमारा asset की value कम हो गई. तो हम credit decrease in asset करेंगे. और हम यहाँ पे क्या कर देंगे? March. सबसे पहले हम date डालेंगे. 31st. Entry depreciation. Account. Debited to machinery. Account. कितना amount हो जाएगा? 7,500 और 7,500. narration लिखेंगे हम depreciation. Charged. on machinery. ठीक है? एक straight line हम यहाँ पे क्या करेंगे? उसको हीच देंगे. Next. देखते हैं इसके बाद हमारा क्या दिया हुआ है? Outstanding wages at the end of the year. 6,000. देखें, दो account इस case में effect होंगे. एक तो हमारा outstanding wages हो जाएगा. और एक हमारा wages account होगा. Outstanding wages हमारा representative personal account है. ठीक है? और wages हमारा nominal account है. Journal entries case में हमारी क्या बन जाएगी? सबसे पहले हमको क्या करना है? सबसे पहले हमको यहाँ पे लिखना है. Date March 31st. Entry wages account debited to outstanding wages. क्यूंकि outstanding wages हमारा क्या होता है? Representative personal account. Amount हम कितना लिखेंगे? 6000 और 6000. Narration लिखेंगे. Outstanding wages recorded. Outstanding wages recorded. ठीक है? एक straight line यहाँ कीच देंगे. और उसके बाद हम amount column का total करेंगे. तो इदर हमारा total आएगा 2,34,950. और इदर भी आएगा 2,34,950. तो friends, यह हमारा एक छोटा सा question था, journal का, जिसको हम लोगों ने अभी solve किया. और आज के revision में हम लोगों ने journal किया है. कल हम लोग next chapter revise करेंगे. और इसी तरीके से March के जो बचे हुए दिन है, हम लोग इसमें एक एक करके class 11th के chapters को revision करेंगे. अगर आपके कोई भी doubts हैं, कोई भी चीज़ आप पूछना चाहते हैं, तो please मुझसे comment करके पूछे, मेरी पूरी कोशश होगी आपके सारे doubts को clear करने की. और याद रखिये का friends, 1st April 2020 से हमारे class 12th के accountancy के regular classes chapter wise detail में start होंगे, हमारे channel creative human education पे. तो दोस्तों बने रहे चैनल पे, कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए, बाई बाई.